हेलो बच्चों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज में दूसरे पार्ट में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो आइए बच्चों, आज की क्लास में हम कुछ और क्वेश्चंस कंटिन्यू करते हैं। पिछली क्लास में हमने काफी चैप्टर्स कवर कर लिए थे और आज की क्लास में बच्चों हम आगे के बचे हुए चैप्टर्स भी कवर करने जा रहे हैं। तो बिल्कुल ध्यान से क्वेश्चंस को समझिएगा, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इन सभी क्वेश्चंस की अच्छे से प्रैक्टिस भी करिएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चंस के साथ आगे। यहां पर ध्यान दीजिए बच्चों, यदि समीकरण nine x square plus six k x plus four equals to zero के बराबर मूल है तो k का मान आपको बताना है। तो k का मान कैसे बताएंगे, आइए देखते हैं। आपके पास समीकरण दिया है nine x square plus six k x plus four बराबर जीरो। इसके मूल बराबर हैं। आप ध्यान दीजिएगा, मूल बराबर हो तो क्या होता है, आपका डिस्क्रिमिनेंट यानी कि विविक्तर जिसे आप d बोलते हैं वो जीरो होता है। उसके पहले आपको चाहिए a, a आपका यहां पर नौ है, b आपका यहां पर सिक्स के है और c यहां पर है आपका फोर। इसके पहले आपको ए बी सी की जरूरत पड़ेगी, ध्यान रखना, क्योंकि d निकालते समय आप इन तीनों को यूज करते हो। देखो d जिसे हम विविक्तर कहते हैं कैसे निकलता है, वो निकलता है b square minus four a c से, ध्यान रखना। चूंकि इसके मूल बराबर हैं, ध्यान रखना, चूंकि मूल बराबर हैं तो आपका d बराबर क्या होगा, जीरो, तो ये आपका हो जाएगा जीरो। तो यहां पर इसको कैलकुलेट करते हैं, b स्क्वायर यानी कि six k square minus four a आपका है नाइन, c आपका कितना है फोर, और ये जीरो के बराबर होना चाहिए। तो यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर आपका ये हो जाएगा छत्तीस के स्क्वायर, यहां नौ चौक छत्तीस, छत्तीस चौके एक सौ चौवालीस बराबर जीरो। के स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस, ये इधर आके प्लस हो गया और छत्तीस इधर गुणा में है तो छत्तीस इधर बट्टे में हो जाएगा। आप देखेंगे ये कट के आपको चार मिल जाएगा। लेकिन एक बात और ध्यान देना यहां पर बच्चों, आपको प्लस माइनस का चार मिलेगा। सबसे पहले ये कट रहा है, ध्यान रखना ये कट रहा है, तो आपको ये क्या मिलेगा, चार मिलेगा। इसके बाद आप के निकालेंगे तो प्लस माइनस यहां जरूर लगाना, ये भूलना मत। और इस तरीके से के बराबर प्लस माइनस दो, प्लस माइनस दो देखो ऑप्शन ए में आपको मिल जाएगा, यही आपका सही ऑप्शन है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि व्यासों 36 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर वाले वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। ध्यान रखना यहां दो व्यास दिए हैं, तो दिए गए दिए गए वृत्तों के व्यास आपके क्या क्या हैं।
D1, आप D1 तथा D2 क्रमशः क्या है ये, क्रमशः आपके 36 सेंटीमीटर तथा 20 सेंटीमीटर हैं, ध्यान देना। तो यहां पर त्रिज्याएं कितनी हो जाएगी? अगर मैं बात करूं त्रिज्याएं, त्रिज्याओं की, त्रिज्याएं R1 तथा R2 क्रमशः क्या हो जाएंगी, इनकी आधी। 36 का आधा होता है 18 सेंटीमीटर तथा 20 का आधा 10 सेंटीमीटर, ये हो जाएगा। 18 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, आपको बताना क्या है, उस वृत्त की त्रिज्या जिसकी परिधि, जिसकी परिधि इन दोनों की परिधियों के बराबर हो। तो ध्यान देना, ऐसे में आप इन दोनों का अगर योग कर दें तो आपका वही आंसर होगा, यानी कि 28, यानी कि ऑप्शन सी। लेकिन मैंने बताया कैसे वो मैं आपको जरूर बताऊंगा। ठीक है, आप डायरेक्टली ये कर सकते हैं, परिधि जब बराबर दी गई हो, ध्यान रखना, दो वृत्तों की परिधियां एक वृत्त की परिधि के बराबर दी गई हो तो उन दोनों की त्रिज्याओं का योग इसकी त्रिज्या के बराबर होगा। और आपको, आपसे इस वृत्त की त्रिज्या पूछी गई थी जिनकी परिधि इन दोनों के परिधियों के योग के बराबर हो, तो इन दोनों की त्रिज्याओं का योग इसकी त्रिज्या के बराबर होगा, ये ध्यान रखना। कैसे, मैं आपको बताता हूं। देखो, मान लो इसकी त्रिज्या को आपने आर ले लिया है ना, तो इसकी परिधि क्या हो जाएगी, टू पाई आर. तो आप जानते हैं टू पाई आर आपका किसके बराबर होगा, इन दोनों की परिधियों के बराबर। तो इसकी परिधि कितनी हो जाएगी, देखो दोनों की परिधि अगर निकालूंगा मैं, परिधि अगर दोनों की निकालूंगा तो कितनी होगी, आप जानते हैं टू पाई आर यानी कि 18 और प्लस टू पाई आर यानी कि यहां पर 10, यही होगी। आर की वैल्यू रखूंगा मैं, दोनों की परिधि निकालेंगे, दोनों का योग भी लूंगा और उस, उन दोनों का योग इसके बराबर होगा। तो यहां पे टू पाई अट्ठारह और प्लस टू पाई दस। तो बच्चों देखो टू पाई आर है यहां पर, यहां पर टू पाई कॉमन हो जाएगा, यहां पर अट्ठारह प्लस दस हो जाएगा और आप देखेंगे टू पाई से टू पाई खत्म और आर बराबर देखो उन दोनों का योग यानी कि अट्ठाईस, और इस तरीके से आपका निकल गया अट्ठाईस। त्रिज्या पूछी थी, त्रिज्या निकली अट्ठाईस, व्यास पूछा होता तो हम अट्ठाईस दूनी छप्पन कर देते और यही आपका आंसर था। यदि किसी क्षण सूर्य का उन्नयन कोण या उन्नतांश कोण साठ डिग्री है तो उस समय तीस मीटर लंबी परछाई देने वाली मीनार की ऊंचाई क्या होगी। ध्यान रखना, जब सूर्य का उन्नतांश कोण साठ डिग्री होगा तो आपका जो त्रिभुज बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा।
जो कि 60 डिग्री डिग्री का कोण धरती के साथ बनाएगा इस तरीके का। ये आपकी परछाई होगी, ध्यान देना, ये 60 डिग्री होगा, ये आपकी परछाई होगी, ये मीनार की ऊंचाई होगी। अगर मैं इसको ए बी सी मान लूं तो बिल्कुल ध्यान से समझना, यहां पर 30 मीटर लंबी आपको परछाई दी हुई है, 30 मीटर लंबी परछाई दी हुई है। आपको मीनार की ऊंचाई बतानी है, यानी कि मान लो एच बताना है। तो सीधे सीधे मैं इन दोनों का अनुपात लूंगा। यहां पर ये जो कि टेन थीटा जिसको मैं कहता हूं, यहां पर टेन सिक्सटी होगा, वो टेन सिक्सटी डिग्री बराबर होगा आपका एच बट्टे में 30 मीटर। साथ ही साथ टेन साठ डिग्री का मान क्या होता है, 60 डिग्री अगर ये है तो आप जानते हैं ये 30 होगा, 30 के सामने वाली भुजा मैंने बताया था 1, तो ये कर्ण आपका 2 और ये रूट तीन, ये हो गया। तो अनुपात आप देखेंगे यहां से यहां अनुपात क्या है, रूट तीन एक, तो ये रूट तीन एक का अनुपात यानी कि रूट तीन ही कहते हैं इसे, टेन साठ को, एच बट्टे तीस मीटर। तो आप देखेंगे एच बराबर आपका आ गया तीस रूट तीन, तीस इधर आएगा, रूट तीन से गुणा होगा, तीस रूट तीन हो जाएगा और मीटर आप लगा दीजिए, तो इस तरह आपका एच निकल गया तीस रूट तीन मीटर। आप देखिए तीस रूट तीन मीटर कहां पर है, ऑप्शन नंबर ए पर है, तो ये रहा ऑप्शन नंबर एक जो कि करेक्ट आंसर है। आप देख रहे हैं कितनी सरलता से, कितने सिंपल तरीके से ये सारे आंसर्स निकाले जा सकते हैं बच्चों। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। लिखा है किसी वृत्त पर ऐसी स्पर्श रेखाओं का एक युग्म खींचने के लिए जो परस्पर 60 डिग्री के कोण पर झुकी हों, उन त्रिज्याओं के सिरों पर स्पर्श रेखाएं खींचनी होती है जो निम्न कोण पर झुकी हो। लिखा है, ध्यान देना कि ऐसे वृत्त, देखो मैं पहले आपको बना के दिखा देता हूं। एक आपका वृत्त होगा और ये इस तरह करके कुछ स्पर्श रेखाएं होंगी, और यहां पर कह रहा है कि ऐसी स्पर्श रेखाओं का युग्म जो 60 डिग्री पर झुकी हो, उन त्रिज्याओं के सिरों पर स्पर्श रेखाएं होनी चाहिए, यानी कि जो स्पर्श रेखाएं हैं कौन सी त्रिज्याओं के, इनके और इनके, इनके सिरों पर होनी चाहिए, इन दोनों त्रिज्याओं के सिरों पर जो निम्न कोण पर झुकी हो, यानी कि इनमें से किसी कोण पर, यानी कि जो त्रिज्याएं किस कोण पर झुकी हो, यानी कुल मिला के आपको ये त्रिज्या बतानी है, मतलब ये कोण बताना है आपको केंद्र पर, बस। तो ऐसे में आप जानते हैं ये होता है आपका 90 डिग्री, ये भी होता है आपका 90 डिग्री, कितना हो गया 180, और चारों कोणों का योग कितना होता है 360। किसी भी चतुर्भुज के चार कोणों का योग 360, ये दोनों 180 हो गए, तो ये दोनों मिलाकर भी 180 तो होने चाहिए ना। तो अगर ये 60 है तो ये होगा 120। बात समझ में आ गई? अगर एक 60 है तो दूसरा क्या होगा, 120 होगा। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं? तो ये रहा ऑप्शन नंबर ए जो कि बिल्कुल बच्चों एकदम करेक्ट आंसर है। कोई भी दिक्कत हो तो मुझे बताइए, किसी तरह की कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे बताएंगे। तो उम्मीद करता हूं बच्चों ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया है, कोई दिक्कत नहीं है यहां पर। किसी तरह की कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे बताइएगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
समान ऊंचाई के एक बेलन और एक शंकु के आधारों की त्रिज्याएं तीन और चार के अनुपात में हैं, उनके आयतनों का अनुपात आपको बताना है। यहां पर ध्यान दीजिएगा बच्चों, समान ऊंचाई के एक बेलन और एक शंकु के आधारों की त्रिज्याएं इस अनुपात में दे रखी है, ठीक है। तो बेलन की बात करें और शंकु की बात करें तो त्रिज्याएं आपको दी हुई है, त्रिज्याओं को अगर आप मानोगे तो क्या मान सकते हो, देखो ध्यान से। तो माना माना बेलन की त्रिज्या आप ले सकते हो थ्री एक्स, मान लो ये थ्री एक्स है, तो शंकु की त्रिज्या कितनी हो जाएगी, शंकु की त्रिज्या फोर एक्स हो जाएगी। आपको पता है जब अनुपात दिया है किसी भी चीज का तो उसे उसी अनुपात में हमें मानना होता है, ध्यान रखना। तो उसके आयतनों का अनुपात पूछा है आपसे, आयतनों का अनुपात निकाल लेते हैं। बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, इसकी त्रिज्या को हम आर वन ले लेते हैं, और शंकु का क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर टू स्क्वायर एच, दोनों के अलग अलग त्रिज्याएं होंगे इसलिए आर वन आर टू का प्रयोग किया है मैंने, ठीक है। पाई से पाई तो खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, आर वन, सबसे पहले बेलन की बात करें तो बेलन की त्रिज्या क्या है, तीन एक्स, तो तीन एक्स स्क्वायर, और यहां पर एच भी कट गया, ध्यान रखना, दोनों की ऊंचाई समान है, लिखा है ना समान ऊंचाई, समान ऊंचाई, इसको एच अगर ले लें हम तो ये भी कट गया और नीचे पाई से पाई भी कट चुका है, और आर टू यानी कि फोर एक्स का स्क्वायर और साथ में एक बट्टे तीन यहाँ पर बचा हुआ है। तो अगले स्टेप में एक बट्टे तीन ऊपर आके तीन बट्टे एक हो जाएगा, यानी कि तीन, और यहाँ पर आपका नौ एक्स स्क्वायर और बट्टे में सोलह एक्स स्क्वायर। यहाँ पर एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर खत्म, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस बट्टे सोलह, ये अनुपात आ गया, सत्ताईस सोलह का अनुपात होगा। सत्ताईस सोलह यहाँ पर कहाँ है, आप देखेंगे ऑप्शन नंबर डी पर सत्ताईस सोलह आपको साफ साफ दिख रहा है। उम्मीद करता हूं कोई दिक्कत नहीं होगी इस क्वेश्चन में, बस ध्यान रखना सीधे सीधे इसका वर्ग मत कर देना, कहीं आप इसे नौ बट्टे सोलह कर दो, हालांकि नौ बट्टे सोलह ऑप्शन में भी नहीं है तो आप यहां से तो पकड़ ही लोगे इसे। यहां लिखा है three x square plus two x plus a बराबर जीरो का विवकर और x square minus four x plus two बराबर जीरो के विवकर का दुगना है, मतलब इसका विवकर इसका दुगना है, तो ए का मान बताना है। तो सबसे पहले हम इसके वियुक्तकर की बात करें तो क्या होगा, हम जानते हैं b square minus four A C होता है, तो बी स्क्वायर यानी कि दो का स्क्वायर माइनस फोर ए यानी कि तीन और सी यानी कि ए, ये जो है इसके वियुक्तकर का दुगना है, तो इसका वियुक्तकर निकाल के दो गुना करके देख लेते हैं। बी स्क्वायर यानी कि माइनस चार का square minus four A one है, एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पर वन है और सी दो है, इसका दुगना है, ऐसे कर लो। तो यहां पर क्या होगा आप ध्यान से देखिए, ये हो जाएगा चार माइनस बारह ए बराबर यहाँ सोलह माइनस चार दूनी आठ गुणा दो, तो ये हो गया माइनस बारह ए बराबर सोलह में से आठ गया आठ, आठ गुणा दो, और ये जो चार इधर है ना प्लस का, इसे माइनस का चार इधर करके इधर ले आओ, तो ये हो जाएगा माइनस बारह ए और सोलह माइनस चार, तो ये हो जाएगा माइनस बारह ए बराबर प्लस का बारह है, ध्यान रखना यहाँ प्लस का बारह आएगा, सोलह में चार गया बारह, तो ए बराबर आपका आ गया, ए बराबर आपका आ गया बारह बट्टे माइनस बारह, और ये फाइनली आ गया माइनस का एक, माइनस एक ऑप्शन डी में आपको देखने को मिलेगा। तो ये क्वेश्चन भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं बच्चे अगले प्रश्न की ओर। चलो इस प्रश्न को हल करते हैं। ध्यान समझिएगा बच्चों, और आप कोशिश कीजिए कि साथ के साथ सॉल्व करते रहें, यानी कि मेरे साथ साथ यहाँ पर क्वेश्चन को जैसे मैं सॉल्व कर रहा हूँ ऐसे साथ ही साथ आप भी क्वेश्चंस को सॉल्व करते रहें। लिखा है यदि माइनस चार द्विघात समीकरण x square plus p x minus four equals to zero का एक मूल है तथा समीकरण इसके समान मूल है तो k का मान ज्ञात कीजिए। अगर इसके मूल समान है तो k तो यहीं पर है ना, तो हम आराम से k का मान ज्ञात कर सकते हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है कि यहाँ एक और चर p दिया हुआ है, एक और यहाँ पर वैल्यू p दी हुई है जिसकी वैल्यू हमें नहीं मालूम, मतलब एक तरह से एक और यहाँ पर चर दिया हुआ है। तो p का मान पहले ज्ञात करना पड़ेगा। तो p का मान आप देख लेंगे यहां से ज्ञात हो जाएगा क्योंकि यहां पर सिर्फ p दिया हुआ है और माइनस चार इस द्विघात समीकरण का एक मूल है। तो चूंकि ध्यान रखना, चूंकि माइनस चार द्विघात समीकरण x square plus p x minus four बराबर जीरो का मूल है, तो तो माइनस चार अगर आप इसमें रख दें तो ये दोनों पक्ष बराबर होंगे। तो माइनस चार स्क्वायर प्लस पी माइनस चार और माइनस चार पहले से ही है इसमें एक, है ना, ये होगा। अगर ऐसा होगा तो ये हो जाएगा सोलह और ये माइनस चार पी और माइनस चार बराबर जीरो। ये सोलह माइनस चार कितना हो जाएगा, बारह है, और ये माइनस चार पी बराबर जीरो। ये माइनस चार पी, ये प्लस का बारह है, देखो बारह के साथ प्लस का साइन तो इधर आके माइनस का बारह हो जाएगा। P बराबर माइनस बारह बट्टे माइनस चार और ये हो गया आपका प्लस का तीन, क्योंकि माइनस से माइनस हो जाएगा खत्म। यहां पर आप देखेंगे P का मान आपका आ चुका है। अब P का मान टू एक्स स्क्वायर समीकरण है ये, पी एक्स प्लस के बराबर जीरो में रखने पर P का मान अगर इसमें रखते हैं, P का मान आया थ्री, तो हमारे पास क्या मिलेगा, two x square plus three x plus k बराबर जीरो। यहां आप देखेंगे कि a बराबर है दो, b बराबर है तीन और c बराबर है k। और चूंकि इसके मूल समान है, चूंकि इस समीकरण के मूल समान है, इसीलिए आपका b square minus four A C वो जीरो के बराबर होगा। B स्क्वायर यानी कि तीन, तीन का स्क्वायर माइनस फोर, ये c भी है यहाँ पर, four A C minus four A यानी कि दो और c यानी कि k बराबर जीरो होगा। तो आप देखेंगे ये हो गया नौ और ये चार दूनी आठ माइनस का आठ के, ठीक है, बराबर जीरो। तो आप देखेंगे आठ के उधर गया तो प्लस का आठ के हो गया, यानी कि के बराबर नौ बट्टे आठ। तो के बराबर क्या मिल गया आपको, नौ बट्टे आठ, और ये हो गया आपका उत्तर। ठीक है बच्चों, तो इतना सरल और सिंपल ये प्रश्न था। आपको करना क्या है, बस लॉजिक समझना है कि देखो ध्यान से, आपको पता है कि इस तरह क्वेश्चन आप पहले भी कर चुके हैं, आपको मालूम होगा कि अगर इसके मूल समान है तो यहाँ के का मान निकल सकता है, अगर लेकिन तभी ना जब सिर्फ और सिर्फ के ही एक चर हो अलग से, लेकिन यहाँ पी भी है जिसका मान आपको नहीं मालूम। अगर पी का मान मालूम होता तो आराम से कर पाते। तो यहाँ पर एक और हिंट दी तो थी, लिखा था माइनस चार इस समीकरण का मूल है और इस समीकरण में केवल और केवल पी आपको देखने को मिला जिसका मान नहीं मालूम। तो जब इसका मूल माइनस चार उसे रखेंगे तो पी का मान अपने आप मिल जाएगा आपको। पी का मान मिला, उसमें पी का मान रखा तो ठीक हो गया। अब के का मान निकालना था वो आपने कर लिया।
बढ़ते हैं आगे। त्रिज्या आर और ऊंचाई एच वाले एक ठोस बेलन को उसी ऊंचाई और त्रिज्या वाले बेलन के ऊपर रख दिया जाता है, तो इस प्रकार बने आकार का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? ध्यान रखना, नए बेलन, जो नया बेलन होगा, नए बेलन की त्रिज्या कितनी हो जाएगी? यदि एक बेलन आपको ऐसे दिया हुआ है जिसकी त्रिज्या क्या है, आर, ऊंचाई एच है, इसी त्रिज्या और ऊंचाई वाला एक और बेलन लेकर इसके ऊपर रख दिया जाता है, तो इससे क्या त्रिज्या बदली? नहीं, त्रिज्या नहीं बदली, त्रिज्या तो अभी भी उतनी ही रहेगी, त्रिज्या तो अभी भी उतनी ही रहेगी, लेकिन ऊंचाई जरूर बदल गई, ऊंचाई हो गई डबल यानी कि टू एच। तो नए बेलन की त्रिज्या नहीं बदलेगी, ध्यान रखना, वो तो रहेगी आर, लेकिन नए बेलन की ऊंचाई, नए बेलन की ऊंचाई और ये हो जाएगा आपका टू एच, टू एच, ये ध्यान रखना। बस पूछा क्या है आपसे, इस आकार का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? नए बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल इसमें बच्चों क्या होता है, ध्यान देना। पहले तो टू पाई आर एस से इसका वक्र पृष्ठ आता है और टू पाई आर स्क्वायर, यानी कि आप टू पाई आर जब कॉमन लेते हो तो आपका यहाँ पर एच प्लस आर आता था, तो इसमें ये सारे मान रख दो, ध्यान देना। यहाँ एच की जगह बस आप टू एच लिख दो और कुछ नहीं है ना, टू एच प्लस आर, बस हो गया, ये सॉल्व हो चुका है, खत्म, क्योंकि इसमें मान तो दिए नहीं है, आप इसे सॉल्व करें, बस एच की जगह हमने टू एच लिखा, खत्म कहानी। ठीक है बच्चों, क्लियर? तो उम्मीद करता हूं ये पॉइंट अच्छे से आपको समझ में आया। इसको आपको जितना हल करके दिखाना हो दिखा दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब टू पाई आर एच को इससे करोगे तो ये हो जाएगा फोर पाई आर एच, और प्लस जब इससे करोगे तो टू पाई आर स्क्वायर. ज्यादा ज्यादा आप ये कर लोगे, बस इससे ज्यादा आप कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे। दर्शाइए कि ये तीनों बिंदु संरेखी हैं। आप कैसे दर्शाएंगे कि ये संरेखी हैं? आप जानते हैं तीन संरेखी बिंदु जब आपको दिए होते हैं तो ऐसे में उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके तीनों शीर्ष ये बिंदु हों, और वो क्षेत्रफल शून्य होगा यदि ये संरेखी हैं। यदि ये संरेखी नहीं है तो आपको कुछ ना कुछ धनात्मक क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो यहां पर आइए इसे करते हैं। माना एक्स वन वाई वन आपका टू फोर है, X two Y two आपका ज़ीरो वन है और फोर सेवन जो है आपका वो एक्स थ्री वाई थ्री है। ठीक है, तो यहां पर देखिए ध्यान से, अगर मैं बात करूं इसको, अगर मैं ए मान लूं, इसको बी मान लूं, इसको सी मान लूं, तो ऐसे में त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल क्या होगा? आपको सूत्र याद है? सूत्र है आपका एक बट्टे दो, मैं लिख देता हूं एक बार, X one Y two minus Y three X two Y three minus Y one X three Y one minus Y two, ये आपका सूत्र है। इस सूत्र से त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालते हैं और देखते हैं कि ये शून्य आता है या नहीं आता। ये रहा एक्स वन, यहां पर आपने लिखा टू, इन दोनों का वाई यानी कि one minus seven plus X two यानी कि जीरो, फिर इन इन दोनों का वाई यानी कि सात माइनस चार, फिर एक्स थ्री यानी कि चार, और इन दोनों का वाई यानी कि चार माइनस एक। ये रहा, ये आपकी कैलकुलेशन। एक बट्टे दो देख लेते हैं क्या आता है। एक में से सात गया माइनस छः, तो छः दूनी बारह, माइनस का बारह आ गया यहाँ पर, ये तो होगा जीरो, और यहाँ पर चार में से एक गया तीन, चार तीन बारह, प्लस का बारह, और आप देखेंगे एक बट्टे दो गुणा ये जीरो बराबर जीरो, क्योंकि बारह माइनस बारह जीरो होता है। तो उम्मीद करता हूं बच्चों यहां तक आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, किसी तरह की कोई भी दिक्कत यहां पर नहीं हुई होगी। अब आप अब अब आप आगे लिखेंगे, चूंकि ए बी तथा सी से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल शून्य है, शून्य है। ए बी सी से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल शून्य है, अतः ए बी तथा सी संरेख हैं या संरेखी बिंदु हैं। दोनों में से आप कुछ भी लिख लो चल जाएगा, और दोनों दोनों ही बिल्कुल सही स्टेटमेंट होगी। तो उम्मीद करता हूं बच्चों ये बात क्लियर हो गई होगी। बढ़ते हैं आगे।
अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, एक अर्धगोलाकार कटोरे के वृत्ताकार सिरे की परिधि 132 है, कटोरे की धारिता ज्ञात करनी है, यानी कि आपको बताना है कटोरे का आयतन क्या है। धारिता को आप लीटर में जनरली निकाले तो ज्यादा अच्छा होता है, जब कभी आपके सामने धारिता लिखी हो तो कोशिश करिए आप उसे लीटर में निकालिए, है ना। लेकिन यहां पर पहले सेंटीमीटर में निकलेगा, उसके बाद ही आप लीटर में उसे कर पाएंगे। लिखा है एक अर्धगोलाकार कटोरे की वृत्ताकार सिरों की बात करें तो उसकी परिधि, तो सुनो मेरी बात, माना माना अर्धगोले की त्रिज्या बराबर आर है, है ना, तो अर्धगोले के सिरे की परिधि, अब अर्धगोला जो है उसके सिरे की परिधि की बात करें वो तो टू पाई आर होगा, अगर ये त्रिज्या आर होती है तो ये टू पाई आर हमने लिख लिया, ठीक है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये जो सिरा है, सिरे की परिधि आपको पहले से दी हुई है, सिरे की परिधि आपको पहले से दी हुई है, कितनी दे रख-, दे रखी है, 132। तो इधर लिखें आप 132 सेंटीमीटर, इधर लिखें टू पाई आर. आपको निकालना है आर पहले, क्योंकि आर निकलेगा तभी आप धारिता बता पाएंगे। तो आर निकालने के लिए टू पाई को इधर ले आए, 132 सेंटीमीटर बट्टे में टू पाई। अभी क्या करेंगे, 132, अ, सबसे पहले तो आप 2 से इसे काटें, 2 से आप इसे काटेंगे, दो छह के बारह, एक दो, दो छह के बारह, यानी कि छियासठ सेंटीमीटर, और बट्टे में पाई को आप नीचे लिख सकते हैं बाईस बट्टे सात, तो सात ऊपर आ जाएगा और बराबर आर. 22 से जब काटेंगे तो 22 से कम 22, बाईस तिया छियासठ, सात तिया इक्कीस, यानी कि त्रिज्या आपकी निकल गई 21 सेंटीमीटर। ये त्रिज्या निकली अभी। अभी अगर त्रिज्या 21 सेंटीमीटर निकले तो इसकी धारिता यानी कि आयतन पहले निकाल लेते हैं। अर्धगोले का आयतन, अर्धगोले का आयतन होगा आपका two by three pi R cube. तो टू बाई थ्री पाई आप ले लीजिए बाईस बट्टे सात। बाईस बट्टे सात क्यों? क्योंकि हमें आर कुछ ऐसा दिया हुआ है जो आराम से सात से कट जाएगा। आर हमारा है इक्कीस, तो इक्कीस सेंटीमीटर का यहां पर क्यूब लिखना है आपको। इसे हल करना है अभी आपको। दो बट्टे तीन गुणा बाईस बट्टे सात गुणा इक्कीस गुणा इक्कीस गुणा इक्कीस, सात एकम सात, सात तिया इक्कीस, तीन से ये तीन खत्म, दो बार इक्कीस बचा है। तो अभी क्या करेंगे, बाईस दूनी चौवालीस और इक्कीस को इक्कीस से करेंगे तो ये होता है चार सौ इकतालीस। अब मुझे लगता है चार सौ इकतालीस को चौवालीस से गुणा करना बिल्कुल आसान है, ठीक है। तो मैं गुणा करके देख लेता हूं चौवालीस से चार सौ इकतालीस को।
चार एकम चार, चार चौके सोलह, सोलह का छह हासिल एक, चार चौक सोलह, सोलह एक सत्रह, वही सेम नीचे भी आएगा सत्रह चौसठ, और इसके बाद चार छः चार दस, दस का जीरो हासिल एक, सात छः तेरह, तेरह एक चौदह, चौदह का चार हासिल एक, सात सात दो नौ एक, उन्नीस चार सौ चार, यह आ गया उन्नीस चार सौ चार घन सेंटीमीटर। और घन सेंटीमीटर को लीटर में बदलने के लिए आपको हजार से भाग करना होगा, क्योंकि एक हजार घन सेंटीमीटर में एक लीटर होता है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, उन्नीस चार सौ चार ऐसे ही रखें और बट्टे में आप क्या कर लें, हजार लिख दें, और हजार लिखने के बाद इसे कर लें आप लीटर। तो इसके बाद क्या होगा, उन्नीस पॉइंट फोर जीरो फोर लीटर आपका आंसर आ जाएगा। इस तरह आपकी धारिता निकल जाएगी, लगभग लगभग साढ़े उन्नीस लीटर उस कटोरे का, आ, कटोरे की धारिता होगी। बात क्लियर है? चलो ये बात क्लियर है तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर बच्चों। अगला प्रश्न है, एक्स अक्ष पर स्थित कौन सा बिंदु इन दोनों बिंदुओं से यानी कि सात छह और माइनस तीन चार से समदूरस्थ है। आपको एक्स अक्ष पर वह बिंदु बताना है। चूंकि एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष पर प्रत्येक बिंदु, एक्स अक्ष पर प्रत्येक बिंदु किस रूप का होता है, इसमें y जीरो होता है, ध्यान रखना, x जीरो के रूप का होता है, है ना। तो यहां पर ये जो है इन दोनों से समदूरस्थ है, है ना। तो चूंकि, चूंकि यह बिंदु, यह बिंदु सात छह तथा माइनस तीन चार से समदूरस्थ हैं, यह बिंदु इन दोनों बिंदु समदूरस्थ है, अतः, अतः x जीरो तथा सात छह की दूरी बराबर, बराबर होगी x जीरो तथा माइनस तीन चार की दूरी, ये दोनों बराबर होंगी, ठीक है ना। तो दूरी कैसे निकलती है, आप दूरी सूत्र लगाएं, यहां पर वर्गमूल x माइनस सात का वर्ग, एक बार x का अंतर और एक बार y यानी कि जीरो माइनस छह का अंतर, ये हो गया। बराबर में यहां पर x माइनस माइनस तीन यानी कि x प्लस तीन का स्क्वायर और प्लस जीरो माइनस फोर का स्क्वायर।
इस रूट से ये रूट काट दो, सबसे पहला काम तो ये करो। अब यहां पर आया आपका x square minus a minus b का whole square, x square minus fourteen x plus forty nine, और यहाँ पे माइनस छः का स्क्वायर छत्तीस, प्लस का छत्तीस होगा, ध्यान रखना। यहां पर भी एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स प्लस नौ और यहाँ पर चार का वर्ग सोलह, प्लस का सोलह होगा। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर यहाँ खत्म हो गया, माइनस चौदह एक्स, छह एक्स इधर आएगा वो भी माइनस का हो जाएगा, तो माइनस का बीस एक्स हो जाएगा। इधर कर लेते हैं, माइनस का बीस एक्स, एक्स हो गया एक तरफ, सोलह नौ उधर पच्चीस, और ये उनचास और छत्तीस कितना होता है, उनचास और छत्तीस होता है पचासी, उधर पच्चीस, ये पचासी उधर जाके माइनस होगा तो माइनस का पचासी, पच्चीस में से पचासी घटाएंगे, ध्यान रखना, पच्चीस में से पचासी घटाएंगे तो बराबर में इधर पच्चीस में से क्या घटाएंगे, पचासी, ये हो गया माइनस बीस एक्स बराबर, यहां पर देखिए क्या बचता है, आठ में से दो गया छह, साठ बचता है यहां पर, लेकिन माइनस का, तो x बराबर हो जाएगा माइनस साठ बट्टे में माइनस बीस, जीरो से जीरो हो जाता है खत्म, माइनस से माइनस हो जाता है खत्म, और दो तीन बीस तीन साठ कह लो सीधा, मैं कहूं तो सीधे सीधे x बराबर तीन, ये आपका उत्तर आ गया। अतः वह बिंदु जिसको हमने x जीरो माना था बराबर तीन जीरो है, यानी कि x अक्ष पर वह बिंदु है क्योंकि y जीरो है, और x, x अक्ष पर जहां पर तीन इकाई आप दर्शाते हो वही वो बिंदु है, ध्यान रखना। बात क्लियर हो गई, अच्छे से क्लियर है इसका सॉल्यूशन। तो बच्चों इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या है आपका, समीकरण two x upon x minus three plus one upon two x plus three plus three x plus nine upon x minus three into two x plus three equals to zero है। तो आपको x के लिए इसको हल करना है। कैसे हल करते हैं x के लिए, आइए देखते हैं। यहां पर एक काम करिए, इन दोनों को जिसके हर इन दोनों के साथ मतलब देखा जाए तो एक जैसे दिखते हैं, मतलब अगर इन दोनों के एक साथ लें तो इसके जैसा दिखता है, तो उसको एक तरफ कर लें, इन दोनों को एक तरफ कर लें। क्या होगा इससे मैं आपको बताता हूं। ये होगा two x upon x minus three plus ये one upon two x plus three बराबर, ये प्लस में उधर जाके माइनस का हो जाएगा, माइनस का three x plus nine upon x minus three into two x plus three. ऐसा कुछ करें पहले, फिर आप इन दोनों का एलसीएम ले, तो इन दोनों का एलसीएम जब लेंगे तो हर को आपस में गुणा कर देंगे, क्योंकि कोई भी उबेनिस्ट इसमें दिख नहीं रहा मुझे। और ऊपर ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होती है, आप जानते हैं, two x into Two x into two x plus three और plus one into x minus three और बराबर इधर है आपका three x plus nine upon x minus three और यहाँ पर टू एक्स प्लस थ्री। अभी आप इसके हर को इसके हर से काट सकते हैं, आप देखेंगे बिल्कुल सेम मैच कर गया, काट दिया हमने। इसके बाद टू एक्स को टू एक्स से मल्टीप्लाई किया यहाँ पर तो four x square, two x को थ्री से किया तो प्लस का सिक्स एक्स और प्लस यहाँ वन को किया तो एक्स और माइनस थ्री बराबर ये माइनस थ्री एक्स और माइनस नाइन हो जाएगा, ये माइनस दोनों के साथ लग जाएगा। सबको एक तरफ ले आओ और देखते हैं क्या होता है। यहाँ हो जाएगा four x square, six x और x seven x minus three और ये थ्री एक्स इधर आके प्लस का थ्री एक्स और माइनस नाइन इधर आके प्लस का नाइन बराबर जीरो। समीकरण आपको मिल जाएगा फोर एक्स स्क्वायर और ये सेवन एक्स था, ये मैंने एक्स यहाँ पर लिखा नहीं, मतलब लिखना भूल गया मैं, ठीक है। उसके बाद माइनस थ्री आपका ये रहा, ठीक है, थ्री एक्स इधर आके प्लस नाइन इधर आके प्लस। अब बाकी कैलकुलेशन आप कर ले कर ले यहाँ पर सेवन एक्स और थ्री एक्स, ये हो जाएगा टेन एक्स और नौ और माइनस तीन ये हो गया प्लस का छः बराबर जीरो। आप देखेंगे ये दो से दोनों तरफ कट जाएगा तो आपको समीकरण मिलेगा दो से कटने के बाद two x square, two x square plus five x plus three, यही होगा ना, दो से दोनों तरफ काटेंगे तो यहाँ टेन एक्स था फाइव एक्स, यहाँ सिक्स था तो थ्री। अब भी देखें आप बड़े आराम से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। इसको प्लस टू एक्स लिखिए और प्लस थ्री एक्स लिखिए, क्योंकि ये जोड़कर प्लस का फाइव एक्स होगा और प्लस थ्री यहाँ पर लास्ट में गुणा करके देखिए छः होता है, जो कि किनारे भी आपको छः ही मिल रहा है। तो अभी यहाँ से टू एक्स कॉमन, तो यहाँ पर एक्स बचा, यहाँ पर टू एक्स पूरा ही ले लिया तो वन बचा, प्लस यहाँ पे थ्री कॉमन तो यहाँ एक्स प्लस वन ही बचा बराबर जीरो। और आप देखेंगे तो आप हल कर चुके हैं लगभग इसे। यहाँ टू एक्स प्लस थ्री बराबर जीरो और देखिए अब यहाँ पर या तो x प्लस वन जीरो होगा, क्योंकि इसको और इसको ये दो बहुपद इनको गुणा करके जीरो आ रहा है, तो या तो ये बहुपद जीरो होगा या तो ये बहुपद जीरो होगा। तो x प्लस वन जीरो हुआ तो क्या होगा देखते हैं, या फिर two x plus three zero हुआ तो क्या होगा वो भी देखते हैं। तो यहाँ पर x का मान माइनस वन आ जाएगा और यहाँ पर x का मान थ्री उधर जाके माइनस और टू इधर बट्टे में माइनस थ्री अपॉन टू आ जाएगा, है ना। अतः हम कह सकते हैं कि x बराबर माइनस एक या फिर माइनस थ्री अपॉन टू है। ये दो मान है x के और दोनों ही मान यहाँ पर हम बच्चों कैलकुलेट कर चुके हैं। उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे से आपको ये सारे कॉन्सेप्ट और सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ रहे होंगे। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, हमारे पास और भी प्रश्न हैं।
त्रिज्या चार सेंटीमीटर वाले वृत्त पर स्पर्श रेखाओं के एक, एक ऐसे युग्म की रचना कीजिए जिनके कोणों जिनके बीच का कोण 45 हो। तो ऐसा कैसे करेंगे, आपको मैंने बताया था, ध्यान रखना। अगर आपको ऐसे स्पर्श रेखा बनाने हैं जिनके बीच का कोण 45 हो तो इस कोण को 180 में से माइनस कर दीजिए, जो आएगा वही कोण आप त्रिज्याओं के बीच में रखिए। मैं आपको बताता हूं कैसे। यहां देखो ध्यान से, त्रिज्याओं के बीच का कोण जिन पर ये स्पर्श रेखाएं स्पर्श रेखाएं बननी है, है ना, वो कैसे निकलता है? 180 में से 45 को माइनस कर दो, क्योंकि ये आ, आपके स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण है। तो जब 45 माइनस किया तो ये कितना आ गया, 135, 135 डिग्री निकल गया। तो आपको क्या करना है, आपको एक वृत्त खींचना है जिसकी त्रिज्या 4 सेंटीमीटर हो। ध्यान देना, त्रिज्या 4 सेंटीमीटर है। सबसे पहले आपको एक त्रिज्या यहां पर खींच देनी है और दूसरी त्रिज्या ऐसे लेनी है कि उसके बीच का कोण 135 हो। तो आप यहां पर 135 डिग्री का एक कोण बनाएंगे। कैसे, आप जानते हैं, पहले 60, फिर 120, फिर इस पे इधर खींचें, फिर इधर खींचें, 90 बनेगा। और 90 के बाद ये लाइन अगर थोड़ा सा मैं और आगे खींच दूं, इस तरह आप एक व्यास ले लिया करें, कोई दिक्कत नहीं व्यास लेने में। व्यास लेने के बाद ये 90 बना, 90 के बाद इसका हाफ करना है आपको। ये एक लाइन खींचिए हल्की सी, आप डैश लाइन खींच सकते हैं, यहाँ पर डैश लाइन ले लीजिए 90 के लिए, जो 90 को दिखाए। उसके बाद आपको क्या करना है, इन दोनों से यहाँ पर कोण समद्विभाजक खींचना है, यानी कि इस बिंदु से और इस बिंदु से, और इसको आप खींच दीजिए, ये बन जाएगा 90 पूरा था, ये 45 हो जाएगा, और इधर 90 है, 90 45 135, ये 135 डिग्री बन जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहां पर फिर से 60, 120, फिर उसके बाद यहाँ आपको इधर से कट लगाना है और उधर से भी कट लगाना है और इसको ऐसे खींच देना है। ये 90 डिग्री का कोण बनाना है, मतलब 90 डिग्री का कोण आपको आता होगा बनाना। और यहाँ पर भी ऐसी एक 90 डिग्री बना दीजिए, यहाँ पर 60, 120 जैसे भी आप बनाते हैं 90 डिग्री बनाने की कोशिश करिए, बन जाएगा, चिंता मत करिए। यहाँ से दोनों से जब कट लगाते हैं आपको याद होगा यही 90 होता है, और ऐसे खींच दीजिए और ये आपका 90 बन जाएगा। और ऐसे में आपको ये जो मिलेगा ये 45 ही मिलेगा, आपको 45 चाहिए था, ये मिल जाएगा। और यहाँ पर आपने 135 बनाया था, ध्यान रखिएगा इन दोनों का योग 180 होता है।
तो ये 135 है, आपने ही 135 बनाया तो ये अपने आप ही ये 45 ही निकलेगा और कुछ नहीं हो सकता, ठीक है, ये अपने आप ही 45 आएगा। तो इस तरह ये रचना हो जाती है खत्म। आप इसको ओ रख लेंगे, इसको ए रख लेंगे, इसको बी रख लेंगे और इसको पी रख लेंगे बाएं बिंदु को, ठीक है। ध्यान रखिएगा बनाते समय इसकी त्रिज्या का ध्यान दीजिएगा, वो चार सेंटीमीटर ही आपको खींचना है, त्रिज्या त्रिज्या चार सेंटीमीटर होनी चाहिए। यहां पर क्या लिखा है, एक पेड़ आंधी के कारण टूट जाता है। किसके कारण? आंधी के कारण। तथा टूटा हुआ भाग इस प्रकार मुड़ जाता है, मुड़ जाता है, टूट के निकलता नहीं है, कि पेड़ का ऊपरी सिरा भूमि पर आकर लगता है और 30 डिग्री का कोण बनाते हुए स्पर्श करता है उसे। पेड़ के आधार से उस बिंदु की दूरी जहां ऊपरी सिरा भूमि को स्पर्श करता है 10 मीटर है, पेड़ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम कंडीशन को तैयार करते हैं। यहां पर लिखा है कि पेड़ टूटने के बाद, ध्यान से देखना, पेड़ टूटने के बाद मुड़ जाता है, मतलब इस तरह कंडीशन, और धरती के साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। हम 30 डिग्री कोण का एक त्रिभुज ले लेते हैं, ये ले लिया, ये हमने ले लिया। अब जाहिर सी बात है ये टूटा हुआ भाग है पेड़ का जो यहां आके ऐसे गिर गया है। तो ये टूटा हुआ भाग अगर है तो ये पहले कैसा रहा होगा? पहले ये सीधा ऊपर रहा होगा, ऐसे कुछ ऐसा रहा होगा। यही भाग आपका टूट के यहां पर गिर गया है, यही भाग आपका टूट के यहां पर इस तरह के नीचे गिर गया है, है ना। इस तरह ये भाग ऐसे आके नीचे गिर गया है और यहां पर 30 डिग्री का कोण बना रहा है। तो पेड़ यहां पर अगर मैं मान लूं पेड़ ए बी है और तो एक बिंदु यहां पर सी आ गया और ये बी डैश ले लो। यहां तक बच्चों उम्मीद करता हूं बात क्लियर हो गई होगी। आगे सुनो, यहां पर सारी चीजों को आपको एक्सप्लेन करके लिखना भी है। माना पेड़ ए बी है जो सी से टूटकर मुड़ जाता है, मुड़ जाता है तथा भूमि के, भूमि के एक बिंदु, भूमि के एक बिंदु बी डैश पर, बी डैश पर स्पर्श करता है, स्पर्श करता है। तो प्रश्नानुसार बाकी सारी चीजें आपने लिख ली है यहाँ पर। और आगे क्या लिखा है, एक चीज दी हुई है आपको, क्या लिखा है, पेड़ के आधार से उस बिंदु की दूरी जहां ऊपरी सिरा भूमि टच कर दस मीटर है, है ना। अब लिखो पेड़ के आधार, पेड़ के आधार ए से बी डैश की दूरी दस मीटर है। ये हो गया, अब कहानी खत्म हो गई। यहां पर पेड़ का आधार भी बताना जरूरी था, ए ए की बात नहीं की थी हमने। चलो अब लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में सबसे पहले त्रिभुज ए बी ए बी डैश और सी में, बी डैश ध्यान रखना क्योंकि देखो ध्यान से, ए बी डैश और सी है, ठीक है, ए बी डैश और सी है, तो इसमें आप देखेंगे तीस डिग्री है। तो सबसे पहले आपको दिया क्या है आधार, तो आप आधार से ये नहीं, आपको क्या करना है, ये दोनों भुजाएं निकालनी है क्योंकि पेड़ की ऊंचाई बतानी है, यानी कि पूरी लंबाई बतानी है यहां से ए से लेके यहां तक की। ये बताने के लिए आपको ये और ये जोड़ना पड़ेगा। आप जानते हैं बीसी बराबर बी डैश सी होगा, यहां आप दिखा लिख सकते हैं, यहां बी डैश सी बराबर बी सी होगा, ध्यान रखना। और आपको क्या चाहिए, आपको ए सी प्लस बी सी यानी कि ए बी चाहिए, ए बी है ना, ए बी यहां पर चाहिए। तो उसके लिए आप दोनों भुजाएं पहले निकाल लें, ए सी और बी डैश सी। तो पहले टेन लेते हैं और फिर एक बार कॉस ले लेंगे, हो जाएगा। तो पहले टेन लेते हैं, टेन से हम ए सी निकालते हैं। तो टेन तीस डिग्री, टेन तीस डिग्री बराबर क्या होगा, ए सी बट्टे ए बी, ए सी बट्टे ए बी, लेकिन ये बी डैश है ध्यान रखना। और टेन तीस होता है एक बट्टे रूट तीन, और यहां पर ए सी आपका कितना है नहीं मालूम, वही निकालेंगे हम पहले। और ए बी डैश जो कि आपको दे रखा है पहले से कितना है, ध्यान देना, ए बी डैश कितना है दस मीटर, तो ये हो जाएगा दस बट्टे रूट तीन मीटर। क्या ए सी, ए सी निकल गया। अब बात करते हैं तथा कॉस, कॉस तीस डिग्री मैंने कॉस क्यों लिया, क्योंकि मैं चाहता हूं कि इन दोनों भुजाओं का अनुपात लेकर, यही होता है ना कॉस, ये होता है आपका टेन और ये होता है कॉस, ये होता है टेन और ये कॉस, दोनों थर्टी थर्टी पे लेंगे। चलो तो ये हो जाएगा ए बी डैश और बी डैश सी, ए बी डैश और बी डैश सी। तो यहाँ पर कॉस तीस डिग्री कितना होता है, रूट तीन बट्टे दो होता है। ए बी डैश आपको मालूम है कितना, दस, और बी डैश सी आपको निकालना है। तो इस तरह आपका बी डैश सी भी आ जाएगा। तो यहाँ पर बी डैश सी इधर लिख देते हैं, बी डैश सी बराबर यहाँ दस है, दस गुणा दो हो जाएगा और रूट तीन बट्टे में आ जाएगा। और इस तरह बी डैश सी आपका आ गया बीस बट्टे रूट तीन। बात क्लियर है बच्चों? यहां तक उम्मीद करता हूं बात अच्छे से आपकी क्लियर हो गई होगी, ठीक है। उम्मीद करता हूं बच्चों ये सभी क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहे होंगे, किस तरह की कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। यहां पर मुझे लगता है आवाज की थोड़ी सी दिक्कत हुई थी, लेकिन मैं आपको यहां से फिर से समझा देता हूं। देखो बच्चों, यहां तक हम कर चुके थे एसी तक। कॉस थर्टी लेने के बाद हमने क्या किया, कॉस थर्टी की वैल्यू रखी है और ए बी डैश और बी डैश सी यहाँ पर हमने लिया। इसका अनुपात मुझे लगता है यहाँ तक मैं आपको समझा चुका था, बी डैश सी तक की वैल्यू आ गई थी। अभी हमें पेड़ की ऊंचाई बतानी थी, पेड़ की ऊंचाई है ए बी, पेड़ की ऊंचाई है आपकी ए बी। ए बी को हम लिख सकते हैं ए सी प्लस बी सी, हमने वही किया है।
ए सी प्लस बी सी लिखा है। ए सी तो ठीक है, बी सी को हम लिख सकते हैं बी डैश सी। इसका रीजन ये जो बी सी है ये बी डैश सी के बराबर है, क्योंकि ये पेड़ का टूटा हुआ भाग है, यहाँ मुड़ के आया हुआ है, तो हम बी सी को बी डैश सी लिख रहे हैं, बीसी को बी डैश सी। ऐसा हमने क्यों किया? क्योंकि हमने बी डैश सी की वैल्यू निकाली हुई है और ए सी की वैल्यू निकाली। ए सी की वैल्यू हमने यहां पर निकाला हुआ दस बट्टे रूट तीन, ये रहा दस बट्टे रूट तीन, और यहां पर बी डैश सी की वैल्यू है बीस बट्टे रूट तीन। यहां पर आप देखेंगे दोनों को जोड़ा, रूट तीन यहां नीचे लिख दिया एक साथ, बीस दस तीस होता है। परिमेयीकरण करेंगे यानी कि नीचे रूट तीन से गुणा करेंगे तो तीन हो जाएगा, ऊपर रूट तीन से गुणा करेंगे तो तीस रूट तीन हो जाएगा, तो तीन से तीस कट के दस हो जाएगा, दस रूट तीन ये आपका आ गया। तो उम्मीद करता हूं बच्चों ये क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, और इसी तरह बच्चों सारे क्वेश्चंस आपने बहुत अच्छे से ध्यान से समझा होगा और अच्छे से प्रैक्टिस की होगी। अगर नहीं की है तो एक बार वीडियो को शुरू से देखिए और सभी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए बच्चों। क्वेश्चंस अच्छे हैं, इंपॉर्टेंट भी हैं, तो इनकी प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। तो बच्चों ये था आपका दूसरा सेशन आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। तो मिलते हैं बच्चों आपसे फिर किसी नए सेशन में। अभी के लिए बाय बाय।